नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्ण कुमार आप सभी का हमारे YouTube channel First Sight Education पे स्वागत करता हूं। साथियों, आज हमारी 2100 प्लस क्वेश्चन के महामंत्र की क्लास नंबर 19 होगी भाई, जिसके अंदर हम 25 प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। जो स्टूडेंट्स नए आए हैं उनको बता देते हैं कि इन 25 क्वेश्चन में आपके 5 सब्जेक्ट होंगे जो कि 30 मिनट में कवर किए जाएंगे। इन 5 सब्जेक्ट में 5 क्वेश्चन आपके हरियाणा जीके के होंगे, 5 आपके नेशनल जीके के होंगे, 5 हिंदी के होंगे, 5 इंग्लिश के होंगे और 5 विज्ञान के क्वेश्चन होंगे। यानी कि हर दिन हर सब्जेक्ट का फॉर्मूला आपका चलता रहे। तो भाई ये क्लासेस देखने के बाद आपके एग्जाम के अंदर आपको बहुत फायदा मिलने वाला है। देखिए भाई, सीईटी के एग्जाम को लेकर अगर बात करें तो चेयरमैन साहब ने बताया है कि भाई जून के लास्ट वीक में होगा, यानी कि जुलाई के फर्स्ट वीक तक भाई आपके एग्जाम के होने के चांसेस हैं। सीईटी की पॉलिसी सब कुछ आ जाएगा, इसलिए लगातार अपनी तैयारी करते रहें भाई और क्लासेज को देखते रहें। क्या करना है, हर दिन हर सब्जेक्ट को पढ़ना है। हमारी 30 मिनट की क्लास में आपके 5 सब्जेक्ट कवर होंगे, जिसके अंदर बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपको पढ़ने को मिलते हैं। क्लासेज बिल्कुल फ्री हैं। हमारी 18 क्लास हो चुकी हैं, आज 19वीं क्लास है भाई। तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या प्लेलिस्ट में 2100 प्लस क्वेश्चन की भाई आपको लिंक मिल जाएगा, वहां पर जाके आप देख सकते हैं। अगर आप इन क्लासेज के नोट्स भी लेना चाहते हैं, नोट्स लेना चाहते हैं तो नीचे आपको एक Contact नंबर दिया गया है, तो उसके ऊपर भाई आप Contact करें। केवल 79 रुपीज में, केवल केवल 79 रुपीज में आपको जो भी क्लासेज हो रही हैं एग्जाम तक उनके भाई आपको नोट्स मिलेंगे। यानी कि 2100 प्लस क्वेश्चन आपके कवर हो जाएंगे। 2100 प्लस क्वेश्चन आपको केवल केवल 79 रुपी में रुपीज में मिलेंगे भाई। ठीक है भाई, यानी कि 12 से 13 पीडीएफ, यानी कि एक पीडीएफ का जो चार्ज है 6 से 7 रुपए है भाई। तो ये भी आप ले सकते हैं और 18 क्लास के नोट्स आपको मिल जाएंगे अभी, और आगे जो क्लासेज होंगे उनके आपको नंबर रजिस्टर करके मिलते रहेंगे। नीचे Contact नंबर दिया हुआ है, वो आप देख सकते हैं। क्लासेज बिल्कुल फ्री हैं। चलो भाई आज की क्लास की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हरियाणा जीके की तरफ चलते हैं और हरियाणा जीके के 5 क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। उसके बाद नेशनल जीके, फिर आपके भाई हिंदी, इंग्लिश, उपसर्ग, प्रत्यय, समास सब कुछ डिस्कस होगा। लगातार क्लासेज में बने रहिए, कॉपी पेन उठा लीजिए, साथ साथ में नोट कीजिए। नोट नहीं कर सकते तो भाई नोट्स की आपके लिए सुविधा है, जो स्टूडेंट साथ साथ में जिनको इतना टाइम नहीं है भाई। ठीक है भाई, शुरुआत करते हैं भाई।
आइए साथियों, सबसे पहले पांच क्वेश्चन हम हरियाणा जीके के डिस्कस करते हैं। और हरियाणा जीके में हमारा पहला क्वेश्चन है कि हरियाणा में कृषि योग्य भूमि का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? यानी कि हरियाणा का वो कौन सा जिला है जहां पर सबसे ज्यादा कृषि योग्य भूमि है? तो भाई बता देते हैं, जब भिवानी चरखी दादरी से अलग नहीं हुआ था तो सबसे ज्यादा जो कृषि योग्य भूमि थी वो भिवानी के अंदर थी, लेकिन अब भिवानी का पार्टीशन हो चुका है। अब जो सर्वाधिक कृषि योग्य भूमि है वो सिरसा के अंदर है भाई। कहां पर है भाई? सिरसा के अंदर है। तो सिरसा के अंदर क्या है भाई? सर्वाधिक कृषि योग्य भूमि भाई। क्या है भाई? कृषि योग्य भूमि। तो कृषि से रिलेटेड भाई आपके एग्जाम में बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए हम इस क्वेश्चन को लेकर आए हैं। इसके बाद आपके दिमाग में एक क्वेश्चन ये भी होगा कि सबसे कम कृषि योग्य भूमि कौन से जिले में है, तो कौन सा जिला हो जाएगा भाई? पंचकुला। कौन सा हो जाएगा भाई? पंचकुला, जिसमें क्या है, सबसे कम, सबसे कम कृषि योग्य भूमि है, सबसे कम कृषि योग्य भूमि है कहां पर भाई? पंचकुला में। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, आप इनको ध्यान रखें भाई। इससे रिलेटेड इसमें तीसरा क्वेश्चन बनता है कि जो भारत का कुल, अगर पूरे भारत का जो कृषि योग्य क्षेत्रफल है उसका हरियाणा में कितने प्रतिशत है, यानी कि हरियाणा का जो कृषि योग्य क्षेत्रफल है वो भारत के कृषि योग्य क्षेत्रफल का कितने प्रतिशत है, तो कितना प्रतिशत है भाई? एक पॉइंट तीन प्रतिशत है। कितना है भाई? एक पॉइंट तीन प्रतिशत है। पांच क्वेश्चन कहने को होते हैं, पांच क्वेश्चन से हम कहीं ना कहीं दस से बारह क्वेश्चन कराते हैं, पच्चीस क्वेश्चन से आपके कहीं ना कहीं पचास क्वेश्चन होते हैं। अगर आपको किसी दिन पढ़ने का टाइम भी नहीं है और आप पच्चीस यानी कि से पचास क्वेश्चन अगर पढ़ लेते हैं तो आपका दिन वो वेस्ट नहीं गया, आपका कुछ ना कुछ इंक्रीमेंट हुआ है भाई। ठीक है भाई, पढ़ाई में इजाफा हुआ है। केवल क्या है कि कहीं से भी किसी भी कोचिंग सेंटर से पढ़िए, लेकिन तीस मिनट ये क्लासेस देखेंगे तो आपके दिमाग में रहेगा कि हिंदी के समाज से रिलेटेड भी आज हमें कुछ याद हुआ है, इंग्लिश के प्रेपोजिशन से रिलेटेड याद हुआ है, विज्ञान के भी क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, नेशनल जीके के भी किए हैं। ऐसा मत कीजिए कि कहीं हरियाणा जीके पढ़ रहे हैं तो हरियाणा जीके का भाई रेल बना दी भाई और वहां से फिर क्वेश्चन आ गए इजी इजी और दूसरे सब्जेक्ट से क्वेश्चन आ गए थोड़े से इजी, तो वो भी होते हैं लेकिन आपने पढ़े ही नहीं है तो मुश्किल हो जाएंगे, इसलिए लगातार भाई आप पढ़ते रहें। ठीक है भाई। इसके बाद हमारा दूसरा क्वेश्चन है कि हरियाणा में गेहूं का सबसे ज्यादा उत्पादन कहां पर होता है, यानी कि हरियाणा में गेहूं का सबसे ज्यादा जो कृषि योग्य भूमि लगा लो या फिर उत्पादन कहां पर किया जाता है, जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए भाई, जल्दी से कमेंट सेक्शन में ये डालिए, आपको पांच सेकंड का टाइम दे रहे हैं भाई।
तो क्या होगा भाई आपका सबसे ज्यादा जो गेहूं है हरियाणा के अंदर कहां पर है भाई? सिरसा में। कहां पर है भाई गेहूं का सबसे ज्यादा उत्पादन है हरियाणा में कहां पर होता है भाई? तो सिरसा के अंदर होता है। कहां पर होता है भाई? सिरसा के अंदर होता है। सबसे कम पूछा जाए, सबसे नहीं, सिरसा के बाद अगर दूसरे नंबर के ऊपर पूछा जाए गेहूं का उत्पादन दूसरे नंबर के ऊपर भाई सिरसा के साथ लगता जिला है भाई हिसार। कौन सा है भाई? हिसार, जहां पर क्या है सिरसा के बाद सबसे ज्यादा गेहूं होता है। इसके बाद तीसरे नंबर के ऊपर बात करें तो जींद भाई, जींद तीसरा जिला है। और फोर्थ क्या है भाई? फोर्थ आ जाएगा फतेहाबाद। कौन सा आ जाएगा? फतेहाबाद। तो ये जो चार हैं जो सबसे ऊपर जो गेहूं के उत्पादन में जो राज्य हैं, सबसे पहले सिरसा, फिर है हिसार, फिर है जींद और फिर क्या है भाई फतेहाबाद है भाई। ठीक है भाई, तो क्लियर है भाई। अगर क्वेश्चन आएगा तो भाई गलत नहीं होगा तो नहीं होगा भाई। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि हथनी कुंड बैराज कौन से जिले में स्थित है भाई? भाई देखिए भाई, हथनी कुंड बैराज कौन सी नदी के ऊपर बनाया गया है? तो यमुना नदी के ऊपर बनाया गया है। हथनी कुंड बैराज कब बनना, कब तैयार हुआ था? तो उन्नीस सौ छियानवे से लेकर उन्नीस सौ निन्यानवे तक बनया भाई। पहली बार पानी कब छोड़ा गया? दो हज़ार दो में छोड़ा गया भाई वहां पर हथनी कुंड बैराज में। लेकिन क्वेश्चन ये है कि हथनी कुंड बैराज कौन से जिले में स्थित है? तो जिले से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो कौन सा आ जाएगा भाई? तीसरे क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा यमुना नगर। कौन सा है भाई? यमुना नगर। हथनी कुंड बैराज भाई उन्नीस सौ छियानवे से उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार दो में पहली बार पानी छोड़ा गया, यमुना नदी के ऊपर इसे बनाया गया है। और मछुआरों का और मछुआरों का स्वर्ग किसे कहा जाता है? तो हथनी कुंड बैराज को ही मछुआरों का क्या कहा जाता है भाई? स्वर्ग कहा जाता है। मछली पाई जाती है भाई ज्यादा मछुआरा के लिए भाई क्या है वहां पे स्वर्ग है, मछुआरों के लिए कमाई होती है। तो क्या है भाई हथनी कुंड बैराज को मछुआरों का स्वर्ग भी कहा जाता है भाई। क्लियर है भाई? तीन क्वेश्चन कंप्लीट हुए भाई। एक क्वेश्चन से कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा क्वेश्चन हो रहे हैं। एक बार इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और उसके बाद हरियाणा जीके के दो क्वेश्चन और डिस्कस करते हैं। देखिए भाई, अगर आप देखिए भाई जो क्लासेज को देखना चाहते हैं, कोई चार्जेज नहीं है, देखने का कोई चार्ज नहीं है, बिल्कुल यूट्यूब के ऊपर बिल्कुल फ्री पढ़ा रहे हैं। केवल क्या करना होता है कि केवल चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन प्रेस करो, अपने आप वीडियो पहुंच जाएगी भाई। ठीक है भाई, वीडियो नहीं पहुंच रही तो बेल आइकन का बटन एक बार फिर से प्रेस करके फिर से ऑन कर लीजिए। कई दिन तक भाई नोटिफिकेशन कई बार हो जाता है, आपने वीडियो ना देखे और नोटिफिकेशन ना आए भाई। ठीक है भाई, और साथ साथ में वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करने का भी प्रयास करें।
हरियाणा के पेपर में बहुत ज्यादा क्वेश्चन आते हैं। तो अगला क्वेश्चन ये है कि हरियाणा में कैबिनेट की तर्ज पर काम करने वाली प्रथम ग्राम पंचायत है। हरियाणा में कैबिनेट की तर्ज पर काम करने वाली प्रथम ग्राम पंचायत कौन सी है? तो कौन सी आ जाएगी भाई? तलवाड़ा आ जाएगी। कौन सी आ जाएगी? तलवाड़ा ग्राम पंचायत। कौन सी है भाई? तलवाड़ा ग्राम पंचायत है। और कहां पर है भाई ये? फतेहाबाद में। फतेहाबाद में ग्राम पंचायत है भाई जिसका नाम है तलवाड़ा, जो कि कैबिनेट की तर्ज पर क्या करती है भाई? काम करती है। जब ग्राम पंचायत का जिक्र हुआ है, जब ग्राम पंचायत का जिक्र हुआ है तो सबसे ज्यादा ग्राम पंचायत, देखिए भाई ये तलवाड़ा क्वेश्चन हो गया, नोट कर लिया होगा भाई। इसके बाद क्वेश्चन है कि सबसे ज्यादा ग्राम पंचायत पूछ ले भाई, सबसे ज्यादा ग्राम पंचायत कौन से जिले में है? तो कौन सा आ जाएगा भाई? यमुना नगर भाई। उसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा जाए सबसे कम ग्राम पंचायत, सबसे कम ग्राम पंचायत कहां पर है? तो कहां पर है भाई? फरीदाबाद में। फरीदाबाद में सबसे कम क्या है भाई? ग्राम पंचायत है। जब ग्राम पंचायत का जिक्र हुआ है तो ग्राम पंचायत में एक सरपंच, उसके अलावा पंच होते हैं। तो एक पेपर में यह भी पूछा गया था कि हरियाणा में कम से कम कितने पंच होते हैं भाई? छह, और ज्यादा से ज्यादा कितने होते हैं भाई? बीस। पेपर में पूछा जाए हरियाणा में सबसे कम पंच, पंचों की संख्या सबसे कम कितनी हो सकती है? तो छह हो सकती है मिनिमम, और मैक्सिमम कितनी हो सकती है? बीस हो सकती है। इसके बाद एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि जो पंचायत समिति, पंचायत समिति का सबसे ज्यादा बीस और न्यूनतम, ये तो हो गया भाई तलवाड़ा, ये हो गया। अगला क्वेश्चन है भाई, ये क्वेश्चन नहीं है पंचायतों से रिलेटेड ही। अगला क्वेश्चन ये है कि पंचायत समिति, हरियाणा में पंचायत समिति का प्रमुख कौन होता है? पेपर में पूछा गया था भाई, हम नहीं बता रहे। पंचायत समिति का कार्यकारी अधिकारी, पंचायत समिति का कार्यकारी अधिकारी, एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, यानी कि कार्यकारी अधिकारी कौन होता है भाई? पंचायत समिति का कौन होता है भाई? बीडीपीओ होता है। कौन होता है भाई? बीडीओ। हम बोलते हैं बीडीओ और वैसे होता है बीडीपीओ। ठीक है भाई। इसके इसमें क्या है भाई? The block development and the panchayat officer. तो क्या है भाई? खंड विकास और पंचायत अधिकारी क्या होता है? पंचायत समिति का क्या होता है भाई? क्या होता है भाई? कार्यकारी अधिकारी होता है। क्लियर है? पांच क्वेश्चन आपके हरियाणा जीके के कंप्लीट हुए। लगातार अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, और साथ में देखिए भाई अगर इनसे रिलेटेड अगर नोट्स के बारे में बता चुके हैं, सेवेंटी नाइन रुपीज में नोट्स मिलेंगे आपको। अगर बहुत कम समय में पढ़ना है, बहुत कम समय में क्लासेज को करना है तो अगर पीछे वाली अठारह क्लास के हो गए हैं तो उसके नोट्स पढ़ना चाहते हैं तो भाई नोट्स के लिए एक Contact नंबर ये हम आपको बता ही रहे हैं, 9990256757। इसके ऊपर Contact करेंगे तो व्हाट्सएप के ऊपर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। ठीक है, एक बार जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, फिर हम नेशनल जीके की तरफ चलते हैं भाई। नेशनल जीके देखिए पांच क्वेश्चन हो गए भाई। आपको लगेगा कि ठीक है भाई Haryana GK आज के लिए काफी हो गया, कुछ ना कुछ तो हमने पढ़ा है। ठीक है, अब आपको लगता है कि नेशनल जीके में कैसे क्वेश्चन पढ़ने चाहिए, कैसे आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो वो देख लो भाई। ठीक है भाई, पांच क्वेश्चन भाई नेशनल जीके के, एनजी नेशनल जीके, और जिसमें हमारा पहला क्वेश्चन है, भारत में संविधान सभा का पहला चुनाव कब हुआ था? संविधान सभा का भारत में पहली बार चुनाव कब किया गया था? बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है और क्या हो जाएगा 1946 भाई। कब भाई? 1946। 1946 में भारत की पहली क्या था भाई, पहली सभा का क्या हुआ था भाई, आयोजन हुआ था भाई। ठीक है भाई, संविधान सभा का। ठीक है, इसके बाद भाई संविधान पहले क्या होता था कि जब भारत आजाद नहीं हुआ था तो पहले क्या होता था, प्रांतीय विधानसभाओं से भाई सदस्य चुने जाते थे, प्रांतीय सभाओं से सदस्य चुने जाते थे। और 9 दिसंबर 1946 को भाई इसकी पहली बैठक भी हुई थी। आपको याद हो तो 9 दिसंबर 1946 को इसकी क्या हुई थी भाई, पहली बैठक हुई थी। इसके बाद अगर ये पूछा जाए पहली संविधान सभा का अध्यक्ष कौन था भाई, पहली संविधान सभा का अध्यक्ष कौन था, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भाई। क्या हो जाएगा भाई, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद क्या है भाई, क्या थे भाई आपकी पहली संविधान सभा के क्या थे भाई, अध्यक्ष थे। इसके बाद अगर आपके पास पेपर में पूछा जाए राजेंद्र प्रसाद के सपनों का शहर कौन सा है भाई, राजेंद्र प्रसाद के सपनों का शहर कौन सा है, तो जल्दी से आप कमेंट सेक्शन में बताइए भाई। Haryana gk का क्वेश्चन है भाई ये, राजेंद्र प्रसाद के सपनों का शहर कौन सा है भाई, तो ये जल्दी से आप कमेंट सेक्शन में छाप दीजिए भाई। ठीक है भाई, इसके बाद अगर बात की जाए तो हरियाणा बिहार का गांधी, बिहार का जो गांधी किसे कहते हैं भाई, बिहार का गांधी किसे कहते हैं भाई, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बिहार का गांधी भी कहते हैं भाई। ठीक है भाई, क्लियर है। तो इनसे रिलेटेड ये क्वेश्चन थे भाई। इसके बाद में अगर संविधान की बात करें, जब पहली बैठक 1946 में हुई तो संविधान को बनने में कितना समय लगा भाई, कब बनकर तैयार हुआ, तो संविधान जो है भाई देखिए भाई 26 क्या है भाई, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भाई ये क्या होता है, बनकर तैयार हो जाता है। लेकिन लागू कब होता है, 26 जनवरी 1950 को भाई, 26 जनवरी 1950 को ये क्या हो जाता है भाई, लागू हो जाता है और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को क्या है भाई ये बनकर तैयार होता है। दो साल 11 महीने 18 दिन संविधान को बनने में लगते हैं। तो ये भाई एक एक क्वेश्चन था आपका। देखिए कितने क्वेश्चन हमने आपको करा दिए, लेकिन हम इसको एक क्वेश्चन मान रहे हैं। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट से अभी तो बचा हुआ है भाई, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन की तरफ चलें भाई। चलो भाई सेकंड क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। इसके बाद हमारा क्वेश्चन है भारतीय संविधान का भाग नंबर 9 किससे संबंधित है भाई? भाग 9 की बात हुई है। कई बार पेपर में क्वेश्चन पूछा जाता है कि भाई भागों से संविधान का ये भाग किससे संबंधित है? तो संविधान का जो भाग नंबर 9 है, भाग नंबर 9 है किससे संबंधित है? 9 नहीं लिखा मिलेगा आपको, आई एक्स लिखा मिलेगा, तो समझ जाओ भाई, ये भी थोड़ा सा पता होना चाहिए। 1 2 3 4 I X X X I X I X triple I X I V, ये तो पता होगा भाई, 14 13 12, ठीक है। तो भाग नंबर 9 किससे संबंधित है भाई? तो संविधान का भाग नंबर 9 किससे संबंधित है भाई? पंचायतों से संबंधित है। किससे है भाई? पंचायतों से संबंधित है। और पंचायतों को संवैधानिक दर्जा कौन से संशोधन अधिनियम के तहत दिया गया? तो 73वें संशोधन अधिनियम के तहत दिया गया। कौन सा संशोधन अधिनियम था भाई? तिहत्तरवां उन्नीस सौ बानवे भाई, तिहत्तरवां उन्नीस सौ बानवे। इसके बाद अगर पूछा जाए पंचायतों से रिलेटेड संविधान में कौन कौन से अनुच्छेद हैं भाई, तो 243 से लेकर 243 है ओ तक भाई, 243 से लेकर 243 ओ तक है भाई। ये क्या है भाई संविधान में इसके क्या है अनुच्छेद है। भाग नंबर 9 में क्या है पंचायतों का वर्णन है। इसके बाद अगर आपके पास पूछा जाए पंचायतों के भारत में कितने स्तर हैं भाई, देखा जाए तो हरियाणा में 3 स्तर हैं। वैसे अभी आज संवैधानिक रूप से कितने हैं भाई, 3 स्तर हैं। ग्राम के ऊपर ग्राम स्तर यानी कि ग्राम पंचायत, मध्यम स्तर के ऊपर पंचायत समिति और उच्चतम स्तर के ऊपर क्या होता है भाई जिला परिषद। तो कितने स्तर हैं भाई, 3 स्तर हैं। पहली समिति कौन सी बनाई गई थी, बलवंत राय मेहता समिति, कि क्या उसने रिकमेंडेशन दी थी, 3 स्तर की होनी चाहिए। दूसरी कौन सी थी भाई, अशोक मेहता समिति, जिसने 2 स्तर की बात की थी। और एक एल एम सिंघवी समिति थी भाई जिसने पंचायतों को संवैधानिक दर्जा देने की बात की थी। तो ये आपके पंचायतों से रिलेटेड क्वेश्चन हो सकते हैं। उम्मीद आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो रहे हैं और यही क्वेश्चन आपके पेपर के अंदर पूछे जाएंगे भाई, ठीक है भाई। तो वहां पर ये मत कहना कि सर ये तो पता ही नहीं था, ये कहां से आ गया। तो इसलिए भाई आप इसको 25 क्वेश्चन ना माने, कुछ ज्यादा ही समझे भाई, ठीक है। तो आगे बढ़े भाई, 2 क्वेश्चन हो चुके हैं, जल्दी से स्क्रीनशॉट लें फिर आगे की तरफ बढ़ते हैं।
कंप्लीट जो क्लास है वो क्या है कि कंप्लीट क्लास में जितने भी वर्ड हैं वो सारे के सारे क्या है भाई, एजुकेशन से रिलेटेड है। कोई भी यहाँ पे बकवास नहीं है कि भाई अपने बारे में कुछ बता रहे हैं, कोई कुछ बता रहा है। केवल केवल क्या है कि कंप्लीटली जो है आपको एक बार 30 मिनट की क्लास सुन ली ना तो आपको ये लगेगा कि भाई बहुत कुछ सुन लिया। बहुत क्लास को तैयार करने में बहुत टाइम लगता है और बहुत सोच समझ के क्लास तैयार की जाती है, ऐसे ही क्लास तैयार नहीं होती भाई। ठीक है भाई, तीसरा क्वेश्चन सुनिए भाई, भारतीय क्रांति का जननी किसे कहा जाता है? भारतीय क्रांति की जननी यानी कि मदर किसे कहा जाता है? तो ये ये क्वेश्चन है, वैसे आपके एग्जाम में तो बहुत कम पूछा गया है, लेकिन ये पेपर में बहुत पूछा जाता है भाई। देखिए भारतीय क्रांतिकारी, क्रांतिकारी की जो जननी किसे कहा जाता है तो वो उनका नाम है मैडम कामा भाई। क्या है? मैडम भिखाजी कामा। मैडम भिखाजी कामा को क्या कहा जाता है भाई? The mother of the revolution. Mother of the revolution किसे कहा जाता है भाई? क्रांति, क्रा, भारतीय क्रांति की जननी किसे कहा जाता है? तो मैडम भिखाजी कामा को कहा जाता है। याद कर लो भाई, वैसे कुछ नहीं हो रहा तो ठीक है भाई। इसके बाद में अगर पूछा जाए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई, पेपर में आने के पूरी संभावना है, निम्नलिखित में से किस समिति की सिफारिश पर राष्ट्रीय शिक्षा नीति नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 किस किस सिफारिश पर लागू की गई है, ये आपको बताना है भाई। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। कस्तूरंजन समिति कौन सी आ जाएगी भाई? कस्तूरंजन समिति, यानी कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी की रिकमेंडेशन किसने दी थी भाई, कौन सी जो समिति कौन सी तैयार की, की गई थी? तो लिख लीजिए भाई, कस्तूरी रंजन। कस्तूरी रंजन समिति की समीक्षा के ऊपर ही क्या हुआ है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी तैयार की गई है। एक साथ में दो कोर्स भी कर सकते हैं आज के टाइम, पहले एक टाइम पे एक ही वो कर सकते थे, अब दो भी कर सकते हैं। अब आपके पास ये ऑप्शन भी है कि अगर आपको चार साल की कोई कोर्स है तो आप एक साल का करके एक साल की छुट्टी ले सकते हैं बीच में, ये भी वही नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का पार्ट है। एक साल आपने किसी कॉलेज में एडमिशन लिया, एक साल आपने किसी कॉलेज में एडमिशन लिया, आप चाहते हैं मुझे दूसरे में लेना है तो दूसरे में आप जा सकते हैं, ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी की वो होगी भाई। तो बहुत अच्छा एक स्टेप है, कहां तक लागू होता है वो आने वाला टाइम बताएगा, लेकिन नेशनल एजुकेशन पॉलिसी कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स को जो फ्रीडम मिलने की बात है वो बहुत हद तक है भाई। ठीक है भाई, तो अच्छी पॉलिसी है। देखो बस ये है कि कितनी कामयाब होती है और वो देखा जाएगा। ठीक है, इसके बाद पांचवा क्वेश्चन है, महात्मा गांधी राजनीति में अपना गुरु किसे मानते हैं? महात्मा गांधी है नहीं भाई, थे, महात्मा गांधी जीवित थोड़ी हैं। महात्मा गांधी राजनीति का अपना गुरु किसे मानते थे? तो गोपाल कृष्ण गोखले को भाई। किसको भाई? गोपाल कृष्ण गोखले को क्या मानते थे भाई? अपना राजनीतिक गुरु मानते थे। कौन भाई? महात्मा गांधी। तो क्लियर है भाई, पांच क्वेश्चन कंप्लीट हुए भाई। चलो भाई एक क्वेश्चन ये भी बता देते हैं, the servants of the Indian society, servants of the Indian society के संस्थापक कौन थे? तो कौन थे भाई? गोपाल कृष्ण गोखले थे भाई। इसके बाद अगर लाला लाजपत राय को क्या कहा जाता है? पंजाब केसरी के नाम से भी जाना जाता है और पंजाब का शेर के नाम से भी इनको क्या है भाई जाना जाता है। स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, तो ये व्यक्ति कौन थे बताने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। कौन थे भाई? बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक ने कहा था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। कौन भाई? बाल गंगाधर तिलक भाई। ठीक है भाई, तो हो गए भाई पांच से दस क्वेश्चन। जल्दी से एक स्क्रीनशॉट लें, फिर चलते हैं भाई साइंस के क्वेश्चन। बहुत अच्छे क्वेश्चन साइंस के लेकर आए हैं, देखेंगे तो भाई आपको ये लगेगा कि सोचना चाहिए थोड़ा, उन क्वेश्चन के ऊपर सोचने से होता है, बिल्कुल इजी लगेंगे लेकिन गलत होने के ज्यादा चांसेस रहते हैं। जल्दी से एक स्क्रीनशॉट लेंगे फिर बताते हैं क्या क्वेश्चन है भाई। देखिए भाई, अब एक बात है कि भाई जीरो डिग्री सेल्सियस के ऊपर, जीरो डिग्री सेल्सियस के ऊपर क्या होता है और सौ डिग्री सेल्सियस के ऊपर क्या होता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। पांच क्वेश्चन विज्ञान के भाई, पांच क्वेश्चन किसके भाई? विज्ञान के, और फिर हिंदी के होंगे भाई। पहला क्वेश्चन हमारा इसके अंदर है कि 100 डिग्री सेल्सियस पर पानी की अवस्था क्या है भाई। 100 डिग्री सेल्सियस पर बताओ भाई जल्दी से कमेंट सेक्शन में पता चलना चाहिए कितने स्टूडेंट साथ साथ भाई चल रहे हैं या फिर चार पांच मिनट की वीडियो देखी और छोड़ के चले गए, तो इस बात से पता चलेगा। इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से गलत हो या सही हो जल्दी से कमेंट सेक्शन में डालेंगे। 100 डिग्री सेल्सियस के ऊपर पानी की जो अवस्था, पानी की क्या अवस्था होती है जल्दी से आपको बताना है। चार ऑप्शन आपको हम दे रहे हैं। पहला है ठोस, ठोस भाई, दूसरा है तरल, दूसरा क्या है तरल, तीसरा कौन सा है भाई वाष्प, कौन सा है भाई वाष्प, और उसके बाद में क्या है फोर्थ है तरल और वाष्प, तरल और वाष्प। क्वेश्चन समझ गए होंगे भाई, क्वेश्चन नहीं समझ में आया तो बता देते हैं। 100 डिग्री सेल्सियस के ऊपर पानी की कौन सी अवस्था यानी कि कौन सी स्टेट में एग्जिस्ट करता है, सॉलिड, लिक्विड, गैस, और कौन सा है भाई तरल और वाष्प। जल्दी से बताओ भाई, इसको इंग्लिश के अंदर क्या कहते हैं भाई? लिक्विड, और वेपर्स, लिक्विड एंड वेपर्स। वाष्प को क्या बोलते हैं भाई? वेपर बोलते हैं। जल्दी से बताओ भाई, पांच सेकंड का टाइम है, फिर हम इसका आंसर बताते हैं आपको। क्या है भाई? 100 डिग्री सेल्सियस के ऊपर, देखिए भाई 100 डिग्री सेल्सियस के ऊपर क्या होता है कि पानी क्या है भाई उबलने लगता है, उबलता है तो उसकी क्या हो जाती है भाई वाष्प। जब हम देखते हैं कि वेपर्स जो होते हैं और वाष्प जिसको हिंदी में बोलते हैं, उनका जब टेम्परेचर मापा जाता है वो भी 100 डिग्री सेल्सियस होता है, और पानी का टेम्परेचर भी कितना होता है, 100 डिग्री सेल्सियस होता है। तो 100 डिग्री सेल्सियस के ऊपर जो पानी है वो कौन सी अवस्था में रहता है? लिक्विड और वेपर्स। लिक्विड में भी रहता है और वेपर्स में भी पाया जाता है। तो ऑप्शन फोर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। हम सोचेंगे कि 100 डिग्री के ऊपर पानी उबलने लग जाता है तो क्या है, पानी तो उबल ही रहा है ना, तो तरल आ जाएगा, लिक्विड आ जाएगा, लेकिन ये गलत हो जाता है। कई बार क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। अगला क्वेश्चन आप बताएंगे, जीरो डिग्री सेल्सियस के ऊपर पानी की अवस्था क्या होती है? पानी की अवस्था क्या होती है हम ही बता देते हैं भाई। जीरो डिग्री जो आपकी बर्फ होती है उसका टेम्परेचर कितना होता है? जीरो डिग्री सेल्सियस है। और जब बर्फ कन्वर्ट हो जाती है पानी में और उसका भी मापते हैं तो कितना होता है भाई? जीरो डिग्री सेल्सियस है। यानी कि जो बर्फ है और पानी है दोनों का टेम्परेचर क्या है भाई? सेम है। क्या है भाई? सेम है। कुछ सोचेंगे तो भाई पिघल गई तो कहीं ना कहीं से एनर्जी आएगी, वो लेटेंट हीट है भाई। जो साइंस के स्टूडेंट है वो जानते होंगे छिपी हुई हीट है भाई, लेटेंट हीट है, जो क्या होती है टेम्परेचर जो थर्मामीटर है माप नहीं पाता। ठीक है भाई, तो वो चल छोड़ो, फिलहाल क्या हो जाएगा, जीरो डिग्री सेल्सियस के ऊपर पानी की अवस्था कौन सी हो जाती है भाई? ठोस और तरल। कौन सी हो जाती है? ठोस और तरल, दोनों अवस्थाओं में पाया जाता है। ठीक है भाई, क्लियर है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन भाई, इसके बाद निम्न में से कौन सी एक स्केलर मात्रा नहीं है? कौन सी एक स्केलर मात्रा नहीं है? चार ऑप्शन आपको देते हैं। पहला है समय, टाइम भाई। टाइम क्या है? टाइम स्केलर और वेक्टर दो क्वांटिटी होती है भाई। ठीक है भाई, एक सदिश क्वांटिटी होते हैं, एक अदिश क्वांटिटी होती है। तो स्केलर और वेक्टर को याद रखो, जिसकी डायरेक्शन होती है वो वेक्टर होता है और जिसकी डायरेक्शन नहीं होती वो स्केलर होती है। ठीक है, समय भाई, समय की कोई डायरेक्शन नहीं होती, इसलिए ये क्या है भाई? स्केलर है। दूसरा घन यानी कि वॉल्यूम भाई, तो वॉल्यूम की भी कोई डायरेक्शन नहीं होती भाई, तो इसलिए ये भी क्या है? स्केलर है। घनत्व डेंसिटी भाई, तो डेंसिटी की भी कोई डायरेक्शन नहीं होती। और फोर्थ है भाई त्वरण, फोर्थ क्या है भाई? त्वरण। तो अगर बात की जाए त्वरण, त्वरण को भाई अगर इंग्लिश के अंदर बात करें तो क्या बोलते हैं भाई? एक्सेलरेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं भाई? एक्सेलरेशन। और एक्सेलरेशन क्या है? एक वेक्टर क्वांटिटी है। क्या है भाई? वेक्टर क्वांटिटी। यहां पर पूछा गया था कि कौन सी स्केलर क्वांटिटी नहीं है, तो जो वेक्टर है वही तो आएगी। ठीक है भाई, तीन तो स्केलर थी और फोर्थ क्या थी? वेक्टर थी। तो ये आपका यहां पर राइट आंसर है हो जाएगा, नोट करने की जरूरत नहीं है इस क्वेश्चन को। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए भाई, मनुष्यों में एनीमिया का मुख्य कारण क्या होता है? तो आप सभी जानते हैं भाई एनीमिया किसकी वजह, आयरन की कमी से कौन सा रोग होता है? एनीमिया होता है, बताने की जरूरत नहीं है। जो एनीमिया रोग है, एनीमिया रोग क्या है कि रक्त में लोह की कमी के कारण, लोहे की कमी के कारण की कमी के कारण कौन सा रोग होता है भाई? एनीमिया रोग होता है। कौन सा होता है भाई? एनीमिया रोग होता है। आयरन लिखा जाता है, आयरन की गोलियां खाते हैं ना, तो एनीमिया, एनीमिया ना हो जाए भाई, तो लोह की कमी के कारण कौन सा रोग हो जाता है भाई? एनीमिया हो जाता है। हीमोग्लोबिन के अंदर आपकी आयरन की मात्रा कम हो जाती है। ठीक है भाई, क्लियर है। इसके बाद अगला पूछा गया विटामिन डी की कमी से, जब आपको विटामिन डी यानी कि दूध ना मिले, इसके साथ में भाई आपको अंडे ना मिले, इसके साथ में भाई आपको सूर्य की रोशनी ना मिले, तो विटामिन डी की कमी से आपकी हड्डियां कमजोर हो जाती हैं। और विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग हो जाता है भाई? रिकेट्स हो जाता है। कौन सा हो जाता है? रिकेट्स। क्या है? विटामिन डी की कमी से रोग हो जाता है भाई। क्लियर है। तीन क्वेश्चन यहीं पे कंप्लीट होते हैं। जल्दी से एक स्क्रीनशॉट लें, फिर दो क्वेश्चन और करते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है गोबर गैस। गोबर गैस में मुख्यतः क्या होती है? सबसे ज्यादा जो परसेंटेज गोबर गैस में किसकी होती है भाई? कौन सी गैस होती है या फिर कौन सा कंपोनेंट पाया जाता है? तो गोबर गैस में मुख्यतः क्या पाया जाता है? मीथेन पाई जाती है भाई। गोबर गैस में मुख्यतः, मुख्यतः का मतलब होता है कि ज्यादातर मात्रा किसकी पाई जाती है भाई? मीथेन की पाई जाती है। किसकी पाई जाती है भाई? मीथेन की भाई। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि एनोमीटर, एनियोमीटर बोलते हैं वैसे तो इसको, क्या है भाई इंग्लिश में? एनियोमीटर। एनियोमीटर क्या होता है भाई? एनियोमीटर क्या है? विंड की वेलोसिटी को मापता है भाई। विंड की वेलोसिटी को मापने के लिए एक यंत्र यूज किया जाता है एनियोमीटर भाई। ठीक है भाई, तो एनोमीटर लिख लो, चाहे हिंदी और इंग्लिश सेम ही है। विंड यानी कि भाई हवा का वेग, हवा का जो वेग है, हवा का जो वेग है उसको मापने के लिए क्या यूज किया जाता है भाई? एनोमीटर यूज किया जाता है। इसके बाद पवन के वेग, पवन हवा पर्यायवाची शब्द लिखना पड़ेगा। ठीक है, इसके बाद भोपाल गैस दुर्घटना में कौन सी गैस का रिसाव हुआ था? ये तो भाई आपका जनरल साइंस का या फिर जीके का ही क्वेश्चन हो गया। भोपाल गैस ट्रेजेडी में कौन सी गैस का रिसाव हुआ था? तो मिथाइल आइसो।
Isocyanide, isocyanide. Bhopal gas tragedy में कौन सी गैस लीक हुई थी? तो मिथाइल आइसोसाइनाइट गैस क्या हुई थी भाई? भोपाल गैस त्रासदी में लीक हुई थी। तो ये आपके भाई पांच क्वेश्चन किसके हैं भाई? नेशनल, नेशनल नहीं भी विज्ञान के क्वेश्चन है। इसके बाद हम हिंदी के डिस्कस करते हैं, फिर इंग्लिश के। जल्दी से एक स्क्रीनशॉट लीजिए, साथ साथ में नोट कीजिए, क्लास को थोड़ा सा स्लो कीजिए क्योंकि फास्ट लग रही होगी, और अगर नोट कर सकते हैं अच्छी बात है, नोट नहीं कर सकते तो 9990256757 पर Contact करें और नोट्स के लिए अप्लाई करें भाई। ठीक है भाई, क्लियर है? चलो भाई हिंदी की तरफ चलते हैं भाई। अब भाई हिंदी में क्या होगा भाई? हिंदी के अंदर भाई पांच ही तो क्वेश्चन पूछेंगे। सबसे पहला बहुत ही इजी क्वेश्चन है, जल्दी से भाई, ज्यादा टाइम नहीं लगाएंगे हिंदी के अंदर, जल्दी से याद रखेंगे भाई, मुजबानी जो भी कुछ भी बोला जाएगा उसको भूलेंगे नहीं। पहला क्वेश्चन हमारा है कि गंगा नहाना मुहावरे का क्या अर्थ है भाई? गंगा नहाना नोट डाउन करने की कोई जरूरत नहीं है भाई इसको। गंगा नहाना तो इस मुहावरे का क्या अर्थ होगा भाई? अपने कर्तव्य का पालन करना। गंगा नहा के आ गया भाई, यानी कि मैंने अपनी जिंदगी में बहुत अच्छे कार्य किया है, जीवन का यापन किया है। तो सही मायने में क्या हो जाएगा भाई? अपना कर्तव्य पूरा करके निश्चित हो जाना। अगर कोई व्यक्ति अपना कर्तव्य पूरा करके बिल्कुल निश्चित हो जाता है तो वो गंगा नहा के आ जाता है। क्या आ जाता है भाई? गंगा नहा के आ जाता है। क्लियर भाई? जल्दी से आप लिखना चाहते हैं वीडियो को स्लो कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद दूसरा है यश प्राप्त। दूसरा क्या आ जाएगा भाई? दूसरा कौन सा हो जाएगा? यश प्राप्त। क्योंकि 30 मिनट में क्लास को कंप्लीट भी करना है भाई, तो इसलिए ज्यादा डिटेल में जा नहीं सकते। यश प्राप्त में कौन सा समास है? कौन सा समास है? कौन सा समास है? तो बताओ भाई कौन सा समास है? समास के कितने प्रकार होते हैं भाई? छह प्रकार होते हैं। कौन कौन से होते हैं भाई? अवयवी भाव समास भी होता है, तत्पुरुष समास भी होता है, द्वंद्व समास भी होता है, द्विगु समास भी होता है, कर्मधारय समास भी होता है और बहुव्रीहि समास भी होता है। पीछे 18 क्लास के अंदर समास के सभी क्वेश्चन करा चुके हैं, तो वहां पर जाएंगे और एक एक एग्जाम्पल के थ्रू सब समास को समझा चुके हैं। अब देखो भाई, यश प्राप्त का जो संधि विच्छेद, संधि नहीं भाई, इसका पद का जो अलग अलग लिखेंगे, यश थे नहीं भाई, यश को प्राप्त। यश प्राप्त को क्या लिखेंगे? यश को प्राप्त। कर्ता ने कर्म को, याद करो भाई, एक ऐसा समास जिसके अंदर उत्तर पद प्रधान होता है और पूर्व पद और उत्तर पद के बीच में कारक का लोप होता है। कारक कितने भाई? कर्ता ने कर्म को कर्ण से संप्रदान के लिए अपादान से, तो क्या आ गया भाई? को आ गया। तो कर्ता ने कर्म को, तो क्या हो गया? कहीं ना कहीं कारक आया है, तो कारक कौन सा है भाई? कारक कौन सा है भाई? कर्ता ने कर्म को, तो कर्म भाई। तो तत्पुरुष समास कौन सा होता है? जिसके अंदर उत्तर पद प्रधान और पूर्व पद और उत्तर पद के बीच में कारक विभक्त, कारक का लोप हो तो वो कौन सा होता है? तत्पुरुष समास होता है। तो कौन सा हो जाएगा? कर्म तत्पुरुष। एक बार समास अगर पढ़ लिए तो दो नंबर या एक नंबर तो भाई आपका पक्का हो जाएगा। क्लियर भाई? तीसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। याद ही क्या रखना है, अगर पहला पद संख्यावाचक विशेषण है तो कौन सा समास हो जाएगा भाई? द्विगु समास हो जाएगा। अगर किसी के बीच में या और और लगता है तो द्वंद्व समास हो जाएगा। इसके साथ में भाई क्या हो जाएगा? जब दोनों पद प्रधान ना हो और किसी तीसरी पद की ओर वो करें तो कौन सा हो जाएगा? बहुव्रीहि समास हो जाएगा। पहला पद प्रधान अव्ययीभाव समास हो जाएगा। तो ज्यादा मुश्किल नहीं है, तो कर सकते हैं भाई आप। इसमें प्रवास में प्रत्यय, तीसरा कौन सा आ जाएगा? प्रवास में प्रत्यय कौन सा है? प्रवास में उपसर्ग कौन सा है? उपसर्ग पहले वाले को बोलते हैं, प्रत्यय बाद वाले को बोलते हैं। तो प्र प्लस का वास, प्र प्लस का वास, तो उपसर्ग कौन सा हो जाएगा? प्र आपका राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्लियर है? हिंदी बहुत इजी है जब तक इसके रचनाओं के बारे में ना पूछा जाए, ठीक है। उम्मीद है रचनाओं से क्वेश्चन ना ही आए तो बढ़िया है। इसके बाद एक स्क्रीनशॉट लें भाई। इसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है कि कल्प वृक्ष, इसके बाद कौन सा है भाई? कल्प वृक्ष में का समानार्थी शब्द बताइए, यानी कि पर्यायवाची शब्द बताना है। कलप, कल्प वृक्ष, कल्प वृक्ष का अगर आपको समानार्थी शब्द बताना है, यानी कि पर्यायवाची शब्द आपको इसका बताना है, तो देखिए भाई वृक्ष को क्या कह देते हैं भाई? तरु, पादप, विटप, ये तो ऐसा तो बोलते ही होंगे भाई। तो क्या हो जाएगा? तो कल्प वृक्ष का कितना हो जाएगा भाई? कल्प तरु हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कल्प तरु इसका समानार्थी शब्द हो जाएगा। इसके बाद श्रोता में प्रत्यय क्या होगा भाई? श्रोता एक वर्ड है जिसके अंदर प्रत्यय पूछा गया है, तो स्रो तो ये हो ही गया भाई, ता ये हो गया, तो ये क्या है भाई? क्या है भाई? प्रत्यय। क्या है भाई? ये प्रत्यय है, तो श्रोता में प्रत्यय क्या है? ता हो जाएगा। क्लियर भाई? हिंदी के यही पांच क्वेश्चन थे, ज्यादा मुश्किल नहीं है। अब चलते हैं भाई इंग्लिश की तरफ है। साथ साथ में भाई जो स्टूडेंट नए आए हैं, वीडियो अच्छी लग रही है, वीडियो को लाइक करें, लाइक करना बिल्कुल ना भूलें भाई, ये कंजूसी ना करें बिल्कुल, और शेयर करने की तो बाद की बात है, पहले लाइक तो जरूर करें, ठीक है। बढ़े भाई आगे की तरफ है, पांच मिनट में और इंग्लिश के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, उसके बाद अगली क्लास में मिलते हैं, ठीक है भाई।
आइए साथियों, इसके बाद पांच क्वेश्चन भाई इंग्लिश के डिस्कस करते हैं। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इंग्लिश से डरने की कोई जरूरत नहीं है, बल्कि क्या करना है, इंग्लिश में वर्ड मीनिंग याद करो, ईडियम फ्रेजेज याद करो, वन वर्ड याद करो, यानी कि वर्ड मीनिंग याद हो गया तो इंग्लिश लगभग लगभग आपकी कंप्लीट हो जाएगी। देखिए भाई, पहला क्वेश्चन क्या है, the lady was arrested because she refuse to, फिर खालिस्तान fill in the blanks with the airline no smoking policy, यानी कि महिला को अरेस्ट कर लिया गया क्यों, because the she refuse to the airline no smoking policy, यानी कि एयरलाइंस की भाई धूम्रपान निषेध की पॉलिसी होती है, क्योंकि महिला ने क्या किया, उसकी धूम्रपान निषेध पॉलिसी का भी पालन करने से मना किया। यही तो सही वर्ड तो यही हो सकता है ना यहाँ पे। तो यहाँ पे एक वर्ड डालना है तो क्या जगह कि पालना करना भाई, तो कंप्लाई एक वर्ड होता है, क्या होता है भाई कंप्लाई, आप सभी याद करेंगे कंप्लाई, इसका मतलब होता है भाई पालन करना, किसी चीज का पालन करना, ऑर्डर का या फिर किसी चीज का, ठीक है भाई। तो lady was arrested because she refuse to comply with the airlines no smoking policy, तो ये आपका यहां पर पहला क्वेश्चन हो जाएगा, क्लियर है। इसके बाद कीप वंस वर्ड, यानी कि जो कुछ आपने वंस वर्ड, यानी कि अगर किसी व्यक्ति ने कोई शब्द बोला है उसको बनाए रखना, यानी कि उसको बनाए रखना। आज आपने कोई एक प्रोमिस कर दिया, कल आप मना कर देंगे, तो क्या आप अपनी बात के ऊपर, अपने वर्ड के ऊपर रहे? नहीं रहे भाई, ठीक है भाई। तो कीप्स वंस वर्ड का मतलब क्या हो जाएगा, do what one has produced, वही करो जो आपने वादा किया है। अगर जो, जो आपने वादा किया है अगर आप उसको करते हैं तो आप अपने प्रोमिस को रखते हैं, वंस अपने वर्ड को रखते हैं, वरना नहीं रखते भाई, ठीक है भाई। अगला question, fish out of the water, मछली को उठाओ पानी से और बाहर रख दो तो क्या हो जाएगा, फड़फड़ाएगी, अनकंफर्टेबल। अब भाई जिसको रहना ही पानी में है, जिसको रहना ही पानी में है, पानी में रहने की आदत है, उसको बाहर निकालोगे तो क्या हो जाएगा, अनकंफर्टेबल सिचुएशन हो जाएगी, कंफर्ट फील नहीं करेंगे भाई, ठीक है। तो क्या हो जाएगा कि fish out of the water का सही वर्ड क्या हो जाएगा, अनकंफर्टेबल सिचुएशन हो जाएगा। इसके बाद ये मुहावरे और लोकोक्ति तो सब याद हो, होनी चाहिए, इडियम फ्रेजेस ये गलत नहीं होते भाई किसी के, हाँ वर्ड मीनिंग में दिक्कत आ सकती है। इसके बाद फेरोसियस, फेरोसियस का मतलब होता है भयावह, भयंकर, भयावह व भयंकर, और इसका हमें विलोम शब्द बताना है। तो भयावह की वजह क्या आएगा, भयंकर की जगह क्या आएगा, विनम्र, शांत रहने वाला व्यक्ति भाई। तो इसका एंटोनियम क्या हो जाएगा, मीक। मीक का मतलब होता है शांत रहने वाला, शांत या फिर विनम्र, ये दोनों इसके क्या हो जाएंगे, सही वर्ड हो जाएंगे। रॉन्ग स्पेल्ड वर्ड, चार ऑप्शन दिए गए हैं, जल्दी से ये स्पेलिंग वाला तो आप ही बताएंगे, ठीक है। स्पेलिंग सुन लीजिए दिखने में, क्योंकि इंग्लिश की अपनी राइटिंग ऐसी है कि कुछ वर्ड ए लिखा होगा तो बी दिखेगा, ठीक है, ऐसा होता है इंग्लिश में हमारे साथ। A double C E double S I B L E, A double F A B L E, C O M I double T E D, T O L E R A B L E. चार ऑप्शन है भाई, चारों ऑप्शन में से जो गलत स्पेलिंग है वो आपको बताना है। पहले आप बताएंगे फिर हम बताएंगे, ठीक है भाई, ठीक है। इसी के साथ 25 क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। और वीडियो अच्छी लगे तो भाई वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और लगातार चैनल से जुड़े रहें। पेपर तक आपकी लगातार क्लासेस चलेंगी। जिन्होंने नोट्स ले लिए हैं उनको लगातार नोट्स मिलेंगे वीकली पीडीएफ में, और लगातार 25 क्वेश्चन की क्लासेस चलती रहेंगी और फायदा तो बहुत ज्यादा होगा भाई, ठीक है। कहीं ना कहीं आज की क्लास थोड़ी लंबी कर दी गई है और उम्मीद है कि बहुत फायदेमंद क्लासेज होंगी भाई सभी। उत्तर बताओ भाई, क्लास तो फायदेमंद होंगी वो बाद की बात है, पहले उत्तर बताओ। उत्तर भाई देखो भाई, A double C E double S I L B, accessible का मतलब होता है भाई जहां तक पहुंचो, तो सही है भाई वर्ड ये, ए स्पेलिंग बिल्कुल सही है। अफेबल का मतलब होता है मिलनसार, अगर कोई व्यक्ति मिलनसार है उसको आप बोलते हैं अफेबल, ठीक है भाई, तो ये स्पेलिंग ठीक है भाई। टोलेबल यानी कि सहन, सहन करता, सहनशीलता, सहनशीलता हो जाएगी, तो टोलेबल ये भी ठीक है। ये भाई कमिटेड मतलब होता है भाई किसी के सामने वादा उदा करना, committed, I am committed with you, है नहीं बोलते कई बार कमिटेड, लेकिन स्पेलिंग गलत है, कमिटेड तो ठीक है भाई। तो स्पेलिंग आ जाएगी C O double M I double T E D, C O double M I double T E D, यहां पे एम आई है, बस क्या आ जाएगा डबल एम आएगा भाई, क्या आएगा भाई डबल एम आएगा, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। चलो भाई नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। पेपर की डेट लगभग लगभग आ जाएगी 6-7 दिन में पॉलिसी के बाद, तो लगातार तैयारी करते रहें, 2 महीने हैं, अपने जी जान से मेहनत करें। नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।